Hello friends, welcome to ClassDesk. जैसे कि आप देख रहे हो, हमारी जो यूट्यूब फैमिली है वो डे बाय डे काफी स्ट्रांग हो रही है। काफी सारे ट्वेल्थ के स्टूडेंट्स हमारे चैनल से कनेक्ट हो रहे हैं। लेकिन स्टूडेंट्स का एक क्वेश्चन है, सर एक्चुअली में ClassDesk है क्या? क्या ये साइंस के बच्चों का प्लेटफॉर्म है, कॉमर्स के स्टूडेंट यहां से बेनिफिट लेंगे, या आर्ट्स और ह्यूमैनिटीज के लिए भी कुछ है? आप कुछ पर्टिकुलर करियर टारगेट करने वाले हो या फिर हमें हर एक करियर ऑप्शन के बारे में बताने वाले हो? इस चैनल पे सिर्फ कॉलेज के नोटिफिकेशन हमें मिलेंगे या फिर प्रिपरेशन भी होगी, और किस तरह से इस चैनल से हम मैक्सिमम बेनिफिट ले सकते हो। तो इस वीडियो में मैं आपका एक एक पॉइंट क्लियर करने वाला हूं। हर एक ट्वेल्थ के स्टूडेंट के लिए यह वीडियो बहुत ज्यादा हेल्पफुल रहने वाली है। So my name is Saurabh Kothari, let's start. तो सबसे पहले मैं बात करता हूं कि जब मैंने ClassDesk फॉर्म किया था तो मेरा माइंडसेट क्या था। देखो, मैंने बहुत सारे ऐसे प्लेटफॉर्म्स देखे हैं, ऐसे यूट्यूब चैनल्स देखे हैं, वेबसाइट्स देखे हैं जहां पे साइंस के बच्चों के लिए बहुत ही ऑर्गेनाइज्ड वे से हर एक चीज अवेलेबल है। भाई कौन सा एग्जाम उनको देना है, क्या पेपर पैटर्न है, क्या एग्जाम्स रहते हैं, कौन से कॉलेजेस है, हर एक चीज क्रिस्टल क्लियर है। लेकिन ऐसा कोई प्लेटफॉर्म मुझे नहीं मिल पाया जहां पे कॉमर्स के स्टूडेंट्स के लिए या फिर जो आर्ट्स के स्टूडेंट है या साइंस के वो स्टूडेंट्स जो बीटेक या कोर जो नीट के एग्जाम्स होते हैं वहां पे नहीं जाना चाहते, उनको एक ऐसा प्लेटफॉर्म मिल पाए जहां पे प्रॉपर गाइडेंस हो पाए। वो चैनल बनाने की मैंने कोशिश करी है। अगर मैं आपको बताऊं, ट्वेल्थ के बाद ऐसे बहुत सारे करियर ऑप्शन है जहां पे आप एंटर कर सकते हो। अगर मैं बात करूं मैनेजमेंट की, तो मैनेजमेंट के लिए हमारे सामने बहुत सारे कॉलेजेस होते हैं, जैसे आईआईएम्स हो गए, जैसे Delhi University के कॉलेजेस हो गए जो बीएमएस कराते हैं। इसके बाद अगर आप जाना चाहते हो जर्नलिज्म में, तो जर्नलिज्म के हमारे सामने काफी सारे Entrance exams होते हैं। Delhi University में भी जर्नलिज्म कराया जाता है। बहुत सारे बच्चे होटल मैनेजमेंट में अपना करियर बनाना चाहते हैं, उसके लिए हमारे जो टॉप इंस्टीट्यूट होते हैं वो आईएचएम होते हैं। उसके अलावा अगर मैं बात करूं लॉ में बहुत सारे बच्चे जाना चाहते हैं, जिसके लिए काफी सारे मेजर एग्जाम्स होते हैं, जैसे क्लैट का पेपर हो गया, आईलैट का पेपर हो गया, जिसके थ्रू आप नेशनल लॉ यूनिवर्सिटी में एंटर कर सकते हो। काफी सारे स्टूडेंट लॉन्ग रन में बीसीए करना चाहते हैं, बैचलर इन कंप्यूटर एप्लीकेशन, इसके लिए कौन कौन से यूनिवर्सिटीज होते हैं, कॉलेजेस होते हैं। जो बच्चे ट्रेडिशनल अपना B.com ऑनर्स, इको ऑनर्स करना चाहते हैं, उनके लिए कौन कौन से ऑप्शंस है। Delhi University में होता है, बट क्या इसके अलावा और भी ऐसी यूनिवर्सिटीज हैं जहां पे आप लोग एंटर कर सकते हो। बहुत सारे बच्चे अपना करियर सीए में बनाना चाहते हैं, सीएस में बनाना चाहते हैं, उनके लिए कौन से एंट्रेंसेस होते हैं, क्या पेपर पैटर्न है, क्या आपके लिए बेस्ट करियर ऑप्शन है। बहुत सारे बच्चे फॉरेन एजुकेशन में जाना चाहते हैं, अपनी ग्रेजुएशन अब्रॉड से करना चाहते हैं, उनके लिए कौन कौन से एग्जाम्स होते हैं। बहुत सारे बच्चे टीचिंग इंडस्ट्री में जाना चाहते हैं, उनके लिए कौन सा कोर्स होता है। जो बच्चे एक्चुअली करना चाहते हैं या फिर जो बच्चे लेट से निफ्ट में जाना चाहते हैं, तो इतने सारे करियर ऑप्शंस हमारे सामने हैं और ऐसा कोई प्लेटफॉर्म नहीं मिल पा रहा जहां पे हर एक करियर ऑप्शन के बारे में बहुत इन डेप्थ डिस्कशन किया जाए, जहां पे हर एक Entrance के बारे में आपको बताया जाए।
क्या इनका पेपर पैटर्न रहता है और कौन-कौन से फॉर्म्स आउट हो रहे हैं। क्योंकि देखो जब आपके बोर्ड के एग्जाम चल रहे होते हैं उसी टाइम कॉलेजेस के नोटिफिकेशंस आते हैं, यूनिवर्सिटीज के फॉर्म्स आते हैं, Entrance exams के फॉर्म हमें फिल करने होते हैं। किस तरह से कौन से एग्जाम के फॉर्म्स आपको फिल करने हैं, आपके इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग कौन सा बेस्ट ग्रेजुएशन ऑप्शन है जो आपको ऑप्ट करना चाहिए, private university versus government university में क्या डिफरेंस है, कौन सी यूनिवर्सिटी अच्छी है, कौन सा कॉलेज अच्छा है, इन सब के बारे में मैं इस चैनल पे आपको एक एक डिटेल देने वाला हूं। बहुत सारे Entrance exam आपके सामने आएंगे। जैसे अगर मैं बात करूं तो ट्वेल्थ के बाद आपका सी ए सी पी टी का पेपर होता है, अगर Delhi University का Entrance हुआ तो DUCET या फिर CUCET होगा, क्लैट का paper, ILAT, NPAT, C S E T, then I P MAT, I P U C T, JEE का पेपर, S E T, Christ, Xavier, ऐसे मोर देन 25 मेजर आपके एग्जाम्स होते हैं, जिसके बाद आप क्लास ट्वेल्थ के बाद एक करियर स्टार्ट कर सकते हो। तो एक बच्चे को ऐसा एक प्लेटफॉर्म मिल जाए, ऐसा एक सॉल्यूशन मिल जाए कि उसको एक ही रूफ, एक ही अम्ब्रेला के नीचे हर एक करियर ऑप्शन के बारे में पता चल पाए। तो इस चैनल पे हम आपको भाई बहुत डिटेल में हर एक करियर ऑप्शन के बारे में, उसके क्या फ्यूचर प्रॉस्पेक्ट्स होते हैं, क्या जॉब लग सकती है, कैसा करियर होता है, कौन से टॉप कॉलेजेस है, कौन से एग्जाम्स हैं, जो भी स्ट्रीम है, चाहे वो मैनेजमेंट हो, चाहे वो लॉ हो, चाहे वो आर्ट्स के कोई कोर्सेज हो, या फिर आपको जर्नलिज्म में जाना है, होटल मैनेजमेंट में जाना है, तो उनको इन डेप्थ यहाँ पे डिस्कशन किया जाएगा। जो भी इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन आएगा, जो भी कॉलेज के फॉर्म्स आ रहे हैं, कोई भी यूनिवर्सिटी में चेंजेस हो रहे हैं, कोई नया Entrance exam आया, उसके आपको यहाँ पे to the point relevant information मिलेगी। कॉलेज के जो मेजर अपडेट्स हैं, कोई कॉलेज का फॉर्म आ गया, उस फॉर्म फिलिंग को करना कैसे है, एग्जाम को फिल कैसे करना है, पूरा काउंसलिंग प्रोसेस क्या होगा, वो सारी चीजें मैं इस पूरे के पूरे प्लेटफॉर्म पे डिस्कस करूंगा। जो भी आपका एग्जाम होगा उसका डिटेल एग्जाम पैटर्न क्या है, उसके बाद अगर इंटरव्यू है तो उसमें क्या-क्या चीजें पूछी जाती हैं, जो आपका एग्जाम का स्ट्रक्चर है वो आपको कराऊंगा। एंड इसके बाद आपको इस चैनल पे फ्री प्रिपरेशन मटेरियल भी मिलेगा। जो भी आपके Entrance exam ट्वेल्थ के बाद होने वाले हैं, मैं ऑल ओवर इंडिया के बेस्ट फैकल्टीज को इस चैनल पर लेके आ रहा हूं, जो आपको एक एक एग्जाम की, एक एक कोर्स की यहाँ पे तैयारी कराएंगे, सो that आपको एक क्लैरिटी तो मिल पाए कि भाई किस तरह से मुझे अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट करनी है, क्या लेवल ऑफ डिफिकल्टी रहता है, किस टाइप के क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे जाते हैं, एंड आपके बेसिक्स इसी यूट्यूब चैनल पे क्लियर होते चले जाए। तो ये मेरा पूरा का पूरा इस चैनल का माइंडसेट, और इसी माइंडसेट के साथ मैंने आप सबके लिए ये चैनल पूरा का पूरा बनाया है। मैंने खुद अपना बीएमएस किया है Delhi University से, मैंने भाई इसके बाद जॉब की है कॉर्पोरेट में, ईवाई में, अर्नस्ट एंड यंग, यहाँ पे मैंने काम किया। इसके बाद बहुत बार मैंने कैट एग्जाम को क्वालिफाई किया है, सेवन टू एट टाइम्स मेरी आईआईएम की कॉल रही है। तो कहने का मतलब है कि लास्ट एट ईयर से मैं एजुकेशन स्पेस में ही हूं और मैं काफी सालों से पढ़ा रहा हूं। तो मुझे ऐसा लगा कि मैं आप लोगों के लिए एक ऐसा सॉल्यूशन बना सकता हूं जिससे आपको काफी ज्यादा बेनिफिट होगा। एंड एक ट्वेल्थ के स्टूडेंट का जितना भी प्रॉब्लम होता है कि यार ट्वेल्थ के बाद हम क्या करें, वो सारा कंफ्यूजन आपका यहाँ पे क्लियर हो जाएगा। तो अगर आपको ये इनिशिएटिव अच्छा लगा है तो इस चैनल को, इस प्लेटफॉर्म को अपने जितने भी फ्रेंड्स हैं, जितने भी ग्रुप्स हैं, जितने भी आपके कॉलीग्स हैं, उनके साथ शेयर करो, ताकि हर एक स्टूडेंट, हर एक बच्चा इस चैनल से कनेक्ट हो पाए और इस चैनल से वो मैक्सिमम बेनिफिट लेके अपने लिए एक बेस्ट डिसीजन, एक इन्फॉर्म्ड डिसीजन ले पाएं। So all the very best, thank you so much and welcome to ClassDesk family.